नेशनल हाइवे अथोरिटी ओफ इंडिया 220 किलोमेटर लंबे जहासी कानपुर हाइवे को सिक्स लेन बनाने जा रहा है वानों की तेजी से बड़ती संक्या की वज़से सड़क अविस्तार किया जा रहा है सिक्स लेन के लिए कसरत शुरू हो गई है इंजीनियर नाप जो कन्ये में जुड़ गए है जहासी कानपुर फोल लाइन हाइवे का निर्मान साल 2006 में किया गया था तब इस तड़क का PCU 15,000 था यानि कि उस वक्त इस तड़क से प्रति दिन 15,000 वानों का आवगमन होता है लेकिन अब इस तड़क से हर दिन 35,000 से दिक वानों का आवगमन हो सकता है यह भी वैवाहन है जिन से टोल वसूला जाता है इसके लावा प्रति दिन इस तड़क से 2002 पईया तिपईया ट्रेक्टर आदी वाहन भी गुजरते हैं बानों की लगतार बटी संक्या के चलते जासी से कानपुर तक की सड़क को सिक्स लेन बनाने की तयारी की जारी है एनेचाई की ओर से इस पर योजना का खाका तयार किया जा चुका है जमीन पर खाका तयार किया जा चुका है फोल लेंड को सिक्स लेंड में तबदील करने के लिए एनाचाई को अलग से जमीन का दिगरण नहीं करना पड़ेगा फोल लेंड सड़क की चड़ाई 21.5 मीटर है इसमें 8.5 और 8.5 मीटर की दूनू और सड़क वा 4.5 मीटर का डिवाइडर शामिल है इसके अलावा सड़क के दूनू और 1 मीटर की पटरी भी है सिक्स लेंड बनने पर सड़क 32.5 मीटर चौड़ी हो जाएगी जबके एनाचाई के पास पहले से ही 45 मीटर जमीन मौजूद है इसके अलावा सड़क से गुजरे वाइपास 60 मीटर चौड़े है ऐसे में एनाचाई को 4 लेंड में 6 लेंड में तबदिल करने से अलग से जमीन का बंदोबस्त नहीं करना पड़ेगा रोजाना पौने 2 करोड रुपे मिलता है टोल प्लाजा को जहासी से कानपूर की बीच 4 टोल प्लाजा है जिनमें एनाचाई को रोजाना लगवक 1 करोड 70 लाख रुपे टोल टेक्स हासल होता है इसमें जहासी से उरे की बीच 45 लाख रुपे और उरे से कानपूर की बीच प्रतिजिन सवा करोड रुपे टोल टेक्स हासल होता है प्रब्ड़ सब्सक्राइब